नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Yadav Rewan study channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम लोग अनुपात समानुपात की आखिरी वीडियो देख रहे हैं, ठीक है। कुछ सवाल लेकर आया हूं, कुछ मज़ेदार प्रश्न जिन्हें लगाने में आपको बहुत मज़ा आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल क्या कहता है और हम इन सवालों को कैसे हल करेंगे, कितने आसान तरीके से। आपको मेथड बहुत सारे आते होंगे, लेकिन आप इस मेथड से लगाइए, बहुत जल्दी हो जाएगा। चलिए तो शुरू करते हैं। बोलता है कि एक परीक्षा में पास हुए व फेल हुए छात्रों का अनुपात 25 अनुपात चार है। तो एक तरफ पास लिख लेंगे क्योंकि एक पास हो रहा है और फेल हो रहे हैं, ठीक है, तो पास फेल हो रहे हैं, कोई बात नहीं। 25 अनुपात चार ये ratio दिया रखा है। चलो अब है कि यदि पांच छात्र और आ जाएं व फेल हुए छात्र दो कम हो जाएं। देखो यहाँ क्या लिखा है, फेल हुए छात्र कितने कम हो जाएं, दो। तो फेल में से तो सीधे सीधे दो घटा दो। जब दो कम फेल होंगे तो वो पास हो रहे होंगे, हो रहे होंगे कि नहीं बताइए। जब फेल दो कम होंगे, दो लोग जो हैं वो कम फेल होते हैं, तो वो क्या हो गए, पास हो गए, जाहिर सी बात है, हो गए ना। और क्या बोलता है कि पांच छात्र नए आने पर एक करिश्मा होता है, पांच छात्र जो नए आए वो भी पास होंगे, क्योंकि फेल की जो आ, संख्या है वो कम हो गई, बड़ी थोड़ी ना है। अगर बढ़ती तो फिर हम देखते कि क्या हो रहा था। जो पांच छात्र आए वो सीधे सीधे पास हो गए, और जो फेल हो रहे थे उनमें संख्या की कमी हो गई, भाई दो और कम हो गए, तो दो तो जो फेल हो रहे थे वो पास हो गए, ठीक। पांच नए छात्र आए वो भी पास होंगे, क्योंकि फेल में बढ़ोतरी थोड़ी ना हो रही है, पास में होगी। तो कुल पास कितने हो गए, सात। बात समझ में आई। तो हम यहाँ क्या करेंगे, प्लस सात, क्योंकि बढ़ रहे हैं। इतनी बात क्लियर हो चुकी होगी मेरे ख्याल से, ठीक है, समझ में भी आ गई होगी। क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं, मेरे ख्याल से आपको मजा आ गया होगा, ठीक है। चलो अब बोलते हैं कि तो पास हुए छात्रों व फेल छात्रों का अनुपात बाईस अनुपात तीन है, ठीक है। अब अनुपात कितना हो जा रहा है, बाईस अनुपात तीन। चलिए अब देखिए क्या हो सकता है। अभी क्या करना है, मैंने आपको एक मेथड बताया था, क्या, अनुपात का गुणा करते अनुपात से करो। पहले तो करेंगे 22 का चार में तो कितना होगा, 22 चौके अठासी ratio, ठीक है, माइनस 25 का करेंगे तीन से तो कितना आएगा, पचहत्तर ratio, ठीक। अंतर निकालना है आपको हमेशा, अंतर, अंतर को अंतर के बराबर रखेंगे, आपका सवाल बहुत आसान तरीके से हल हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब क्या करना है, नीचे के अनुपात का कम या ज्यादा से गुणा करते हैं, यही तो करते थे, करते थे कि नहीं, यही करते थे। तो सात ती इक्कीस, फिर क्या करते थे, हमेशा अंतर लेते थे आप, ठीक है। तो अभी भी अंतर लेंगे, देखो क्या होगा, बाईस दूनी चवालीस, लेकिन माइनस का दो है इधर, तो जो चवालीस आएगा वो आपका काय का आएगा, माइनस का, बताइए आएगा ना। एक प्लस में है एक माइनस में, तब ये चीज करनी है आपको बस। अगर यहाँ पे दोनों चिन्ह समान होते, दोनों माइनस होते तो फिर आपको घटाना ही था, दोनों प्लस होते तब भी आप घटाते, क्योंकि अभी तक यही तो करते आ रहे थे। अब क्या है, अब क्या हो गया, एक प्लस है और एक माइनस, तो क्या करना है, मैं आपको इसलिए डिटेल बता रहा हूं, वैसे मैं सीधे सीधे बता सकता हूं कि अगर विपरीत चिन्ह है तो सीधा आपको जोड़ना है, कुछ नहीं करना, इक्कीस में चवालीस जोड़ दो। लेकिन वो आया कैसे, अभी भी घट रहा है, लेकिन एक चीज हमेशा माइनस में आ गई, इसलिए प्रॉब्लम हो रही है और कुछ नहीं। बात समझ में आ गई, ठीक है। देखो अब क्या करते हैं, यहां कितना बचेगा, यहां बचेगा आपका तेरह, तेरह ratio बराबर हो जाएगा इक्कीस और माइनस माइनस मिलके हो गया प्लस, तो इक्कीस में कितना जुड़ गया चवालीस, तो एक ratio बराबर, सॉरी अभी तो तेरह ही होगा, तेरह ratio बराबर हो गया पैंसठ हो गया। अब देखो क्या हो सकता है, बहुत आसान चीज हो गई भाई, तेरह ratio बराबर पैंसठ, तो एक ratio बराबर तेरह का भाग दे दो पैंसठ में, तेरह पना पैंसठ, एक ratio बराबर पाँच हो गया। अब क्या पूछा है, देखो जो पूछा है वही निकालेंगे। तो परीक्षा में आए छात्र ज्ञात करो, कितने छात्र आए थे, मतलब बैठे थे, कितने लोगों ने परीक्षा दी, कहने का मतलब एक, तो यही तो है, है कि नहीं, इन्हीं लोगों ने दी परीक्षा। तो कुल छात्र कैसे निकालोगे आप, कुल छात्र कितने हो गए, उनतीस ratio है कि नहीं, तो एक ratio बराबर पाँच, तो उनतीस ratio बराबर उनतीस गुणा पाँच, एक सौ पैंतालीस ये छात्र थे जो परीक्षा दे रहे थे। लेकिन देखो क्या, पांच छात्र और आ जाते हैं, लिखा है ना, लिखा है कि पांच छात्र और आ जाते हैं, तो भाई पांच छात्र और आए थे बाद में, एक सौ पैंतालीस तो थे ही, तो पांच और जोड़ देंगे, तो कुल मिला के कितनी हो गई संख्या, एक सौ पचास। ये आपका उत्तर होगा। बात समझ में आई, बात समझ में आई कि नहीं? एक जगह प्रॉब्लम हो रही होगी, मुझे पता है, पता है कहाँ, मैं नस्ल जानता हूँ कि यहाँ प्रॉब्लम ज़रूर हुई होगी आपको कि यहाँ क्या है, मैंने इधर क्या कर दिया, ए क्या लिख दिया, यहाँ जोड़ क्यों दिया। तो आप एक चीज़ दिमाग में बिठा लो कि अगर विपरीत चिन्ह है तो आपको जोड़ना है, एक प्लस एक माइनस, एक माइनस एक प्लस, तो आपको क्या करना है, जोड़ना है, ठीक। और अगर दोनों समान चिन्ह है या माइनस माइनस है, प्लस प्लस है, तो आपको क्या करना है, हमेशा घटाना है। बस इतनी बात अगर आप याद रखेंगे तो गलत नहीं होगा आपका। बहुत सारे सवाल लेकर आया हूं इसी कॉन्सेप्ट पे आधारित, आपका पूरा जो भी कंफ्यूजन अभी हो रहा है आपको सब खत्म। देखो कितने आसानी से ये तो हो गया। आगे चलते हैं, दूसरा प्रश्न आपके सामने ये रहा, बोलता है कि 9 और 25 का मध्यानुपाती ज्ञात करें। कुछ नहीं करना है आपको, जो दो संख्याएँ दी उनको मान लो, एक ए मान लो एक बी मान लो, बस मान तो सकते हैं ना भाई, लेट कर लिया, मान लिया कि भाई एक ए है एक बी है, कोई दिक्कत थोड़ी ना है उसमें, मान लिया। अब मध्यानुपाती बराबर क्या होता है कि मध्यानुपाती बराबर होता है, देखो क्या होता है, मध्यानुपाती बराबर अंडर रूट में ए गुणा बी होता है। बस ए का मान कितना, 9, अभी तो माना आपने, देखो, गुणा बी का मान कितना, 25, बस इनका क्या निकालो, वर्गमूल। 9 कितने का वर्ग होता, 3 का, गुणा 25 कितने का वर्ग होता, 5 का, बस 3 गुणा 5 कितना होता, 15। उत्तर कुछ है ही नहीं सवाल में, आसानी से आ गया। बस आपको इसको याद रखना पड़ेगा, ए आएगा तो उत्तर भी आएगा, ए नहीं आएगा तो फिर उत्तर देख लो, फिर नहीं आएगा, फिर नहीं आएगा ना, तो उत्तर चाहिए तो ए आना चाहिए। समझ में आ गई बात, बात समझ में आ गई। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, चलते हैं और ये आ गया अगला प्रश्न। देखिए क्या है कि तीन धनात्मक संख्याओं में पहली, दूसरी और दूसरी तीसरी का अनुपात दिया, चलो ठीक है। और क्या है, पहली और तीसरी का गुणनफल दिया, ठीक। आप पहले इसमें क्या निकालो, पहली अनुपाते दूसरी अनुपाते तीसरी, ये निकाल लो, क्योंकि अलग-अलग दिया ना, पहली का दूसरी के साथ दिया, दूसरी का तीसरे के साथ दिया, तो आप पहली दूसरी तीसरी नहीं निकाल सकते। बिल्कुल देखो पहली और दूसरी का अनुपात दिया, ए दिया, पहला अनुपात उठा लो, कितना है, आठ अनुपाते नौ। बात समझ में आई। फिर बोलता है दूसरी का तीसरी के साथ, तो दूसरी के नीचे दूसरी का मान कितना है, तीन अनुपाते तीसरी का मान चार, ठीक। अब इनसे क्या निकलेगा अपना, पहली अनुपाते दूसरी अनुपाते तीसरी, तो क्या करना है, बस जिसके आगे पीछे जो जगह खाली है उसके आगे पीछे वो जग, वो जगह भर दो उसी संख्या से। तो नौ के पीछे एक जगह खाली है तो एक नौ, तीन के आगे एक जगह खाली है तो एक तीन, बस गुणा कर दो आपस में, तो आठ तीन चौबीस, इनका हो गया गुणा, ऐसे ऐसे गुणा करना है, तो नौ तीन सत्ताईस और नौ चौके छत्तीस, ठीक। अब क्या हो रहा है, तीन कॉमन है क्या, हाँ है, तो ती आठ चौबीस, तीनम सत्ताईस और बारह ती छत्तीस, ये हो गया, बड़े आसानी से हो गया, है कि नहीं। अब देखो क्या कर सकते, बोलता है कि पहली और तीसरी का गुणनफल चौबीस सौ है, पहली तो ये रही और तीसरी ये रही, यही तो है। तो क्या करेंगे, पहली संख्या है आठ ratio गुणा तीसरी संख्या है बारह ratio बराबर कितना दिया, चौबीस सौ, यही तो दिया, दिया कि नहीं। तो यहाँ क्या करेंगे, आर स्क्वायर बराबर बराबर चौबीस सौ, ठीक है, और बटे में ये आठ गुणा बारह गुणा में थे तो यहाँ भाग में चले जाएंगे और कुछ नहीं होगा, बस बारह से काट दो, बारह दूनी चौबीस, दो सौ बार कट गए, आठ से काट दो ये पच्चीस बार कट गए, तो आर स्क्वायर बराबर आया आपका कितना, पच्चीस। इम्प्लाइज that are बराबर अगर निकालें तो वर्ग का करेंगे पक्षांतर तो वर्गमूल में हो जाता है, तो आर बराबर आपका कितना आया, पाँच। बात समझ में आ गई। अब बोलता है तीनों संख्याओं का योग ज्ञात करो। देखो तीनों संख्याएं यही तो हैं, है कि नहीं, इनका योग कितना होगा, जोड़ो सबको, सबको जोड़ो, जोड़ो, नौ आठ सत्रह, सत्रह और बारह कितना होता है, उनतीस, उनतीस होगा योग, होगा कि नहीं। पहले योग लिख लो, देखो योग कितना होगा, योग बराबर अच्छा लगेगा जरा, ठीक है, तो उनतीस ratio होगा, एक ratio बराबर दे रखा है आपको कितना, पाँच, तो उनतीस ratio बराबर उनतीस गुणा पाँच, उनतीस पंचे कितना होता है, एक सौ पैंतालीस, ये आपका उत्तर हो जाएगा। कुछ था ही नहीं इस सवाल में, तो आसानी से हो गया, हो गया ना, समझ में आई बात, बात समझ में आई। अगर पसंद आया तो दिल से like कर दो इसी वक्त, हो गया। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, बोलता है कि बारह तीस का तृतीय अनुपाती ज्ञात करो। ठीक है, कुछ नहीं करना है, पहले को ए मान लो, दूसरे को बी मान लो, इतना तो कर ही सकते हैं भाई। तृतीय अनुपाती बराबर क्या होता, देखो तृतीय अनुपाती बराबर होता है, क्या होता है, बी स्क्वायर अपॉन ए। रखो बी स्क्वायर मतलब बी का दो बार गुणा, तो बी कितना है तीन, तो तीन गुणा तीन, सॉरी तीस दिया, तो तीस गुणा तीस और बटे बारह, क्योंकि ए एक बार है, काटो चार ती बारह, और कुछ कट रहा क्या, ऐसे करो तीन से काट लो, तीन चौके बारह और तीन धम तीस, फिर दो दूनी चार और दो पंचे दस, और दो से कट जाएगा ये पंद्रह बार, तो पंद्रह गुणा पाँच कितना होता पचहत्तर, उत्तर आ गया। कुछ था ही नहीं इस प्रश्न में, आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि तृतीय अनुपाती क्या होता है। अगर ये पता है तो उत्तर भी आपका आ जाएगा, आ जाएगा ना, आसानी से आपने कर लिया, हो भी गया, मज़ा भी आया, आया ना। चलो तो अगला प्रश्न करते हैं।
अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, बोलता है कि बैग एक्स और वाई में गेंदों का अनुपात दो अनुपात तीन है। ठीक है, एक बैग एक्स है, एक बैग वाई है, अनुपात दिया गेंदों का दो अनुपात तीन। क्या बोला, यदि पांच गेंद बैग वाई से निकालकर, ठीक है भैया देखो अभी क्या हो रहा, वाई से पांच गेंदें निकाल ली, ठीक, निकाल कर बैग एक्स में डाल ली जाती हैं, यहाँ डाल दी एक्स में पांच गेंदें डाल दी, ठीक। अब तो दोनों बैगों में गेंदों की संख्या बराबर हो जाती है। जब भी गेंदों की संख्या बराबर हो या अनुपात बराबर हो तो आपको जो अनुपात मानना है ना, जो निकलेगा वो हमेशा निकलेगा एक अनुपात एक। इतनी चीज़ आप हमेशा गांठ बांध लीजिए और हमेशा याद रखिए कि यही होगा, ठीक। अब देखो क्या करना है, बस अनुपात का अनुपात से गुणा कितना होगा, तीन ratio माइनस दो एकम दो ratio बराबर। मैंने क्या बताया अभी, अभी सवाल लगा है एक, अगर विपरीत चिन्ह दिखें तो क्या होगा, होगा क्या, आपका जुड़ेगा। कैसे करो गुणा, देखो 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 देखो, यहाँ आपको गुणा करना है इसका तो पाँच एकम पाँच, और यहाँ गुणा करना है तो पाँच एकम पाँच, जोड़ दो। विपरीत चिन्ह मतलब योग होना है, ठीक, धन और ऋण से मतलब नहीं है, विपरीत चिन्ह है आपको जोड़ना है, समान चिन्ह है घटाना है। तो एक ratio बराबर आ गया कितना, दस आ गया ना। क्या पूछा, अब प्रत्येक बैग में गेंदों की संख्या, अब, अब मतलब बाद में पूछा, तो बाद में कितनी है, देखो यही तो है बाद, है कि नहीं। तो प्रत्येक बैग में गेंदों की संख्या, जो प्रत्येक बैग है उसमें गेंदों की संख्या कितनी है, एक अनुपात एक के अनुपात में, तो बस निकल आया गेंदों की संख्या कितनी है, एक ratio, और एक ratio का मान है दस, तो दस गेंदें होंगी प्रत्येक बैग में। अब पहले का पूछा होता तो फिर हम इनमें रखते, बाद का पूछा इसलिए इसको उठाया। बात समझ में आ गई, समझ में आ गई बात। एक ratio बराबर दस गेंदें हो जाएंगी बाद में। अब पूछा था, पहले नहीं पूछा, ठीक है। इतनी चीज याद रखिए आप, आसानी से हो जाएगा। हो गया। अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, बोलता है कि छः पाँच इक्कीस का चतुर्थानुपाती ज्ञात करो। ठीक है, कुछ नहीं करना है, मान लो ए बी और सी, अभी तक दो संख्याएं थी तो ए और बी मानते थे, अब तीन संख्याएं हैं तो ए बी और सी मान लिया। अब चतुर्थ अनुपाती बराबर क्या होता है, चतुर्थानुपाती बराबर देखिए बराबर होता है बी गुणा सी बटे ए। अब बस, अब आपको ए पता है तो आप उत्तर भी निकाल लोगे। देखो क्या करना है, बी का मान कितना है पाँच, सी का मान इक्कीस और ए का मान छः, यहाँ से रख दिया ए रहा ऐसे। देखो बी का मान पाँच है, सी का मान इक्कीस है, ए का मान छः है, काट लो, तीन दूनी छः, तीन सात इक्कीस, कितना आएगा पैंतीस बटे दो, या लिख सकते साढ़े सत्रह हो सकता ना, भाग देंगे तो इतना ही निकलेगा। उत्तर आ गया। आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, अगर ये पता है तो उत्तर सामने है आपके, है कि नहीं सामने। चलो तो अगला प्रश्न आपके सामने रखने की पेशकश करता हूं और ये रहा अगला प्रश्न। देखो क्या बोलता है अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपसे कहता है कि एक रेल की पहली श्रेणी व दूसरी श्रेणी के किरायों का अनुपात चार अनुपाते एक है। ठीक है, किराया दिया पहली श्रेणी अनुपाते दूसरी श्रेणी, ऐसे लिख लेना चार अनुपाते एक। ठीक, अब क्या दिया और क्या दिया और दिया है, और यात्रियों का अनुपात, यात्री कितने जा रहे हैं, पहली श्रेणी में तो एक अनुपात में और दूसरी श्रेणी में चालीस अनुपात में जा रहे हैं। बात समझ में आ गई। अब बोलता है कि यदि एक दिन में कुल किराया रुपए ग्यारह सौ प्राप्त हो, तो पहले आप तो देख लो कि भैया मिल कितना रहा। एक चीज बताओ आप, चीज बताओ, अगर किसी चीज का किराया दो रुपए है, ठीक है, और पांच लोग उसमें सवार होके जाते हैं, तो टैक्सी वाले को कुल कितना मिलेगा? दस रुपए मिलेगा ना। अगर किसी चीज़ का किराया दो रुपये है और पांच लोग बैठकर जाते हैं, उसमें कोई टैक्सी है उसमें पांच लोग बैठकर जाते हैं, तो जो टैक्सी वाले को इनकम होगी वो कितने रुपए होगी? दस रुपये। कैसे निकाला भाई? पांच लोग थे और जितने रुपए किराया था, किराया का व्यक्ति से गुणा कर दिया, यही तो किया। तो किराया तो ये रहा आपका ऊपर वाला, और नीचे वाले क्या हैं, नीचे वाले क्या हैं, व्यक्ति दे रखा है सवाल में। तो बस क्या करोगे आप, गुणा करो गुणा, तो चार एकम तो चार हो गया, अनुपाते चालीस एकम चालीस, ए आ गया आपका क्या, एक दिन का कुल किराया, एक दिन में इतना किराया मिल रहा है। ठीक, अब देखो क्या कर सकते। वो कहता है कि एक दिन में कुल किराया, मतलब पहली श्रेणी और दूसरी श्रेणी को मिला के कुल किराया कितना आ रहा, चवालीस ratio, और उन्होंने रुपए में कितना दे रखा है, ग्यारह सौ रुपये।
दे रखा है ना। आप बस तो एक ratio का मान निकाल लो, कितना आएगा, ग्यारह सौ और बटे चवालीस, काटो चार से ग्यारह से काट लो, ग्यारह सौ एक कम ग्यारह और दो जीरो और ग्यारह चौक चवालीस, अब चार से काट दो, पच्चीस बार में कट जाएगा, तो एक ratio बराबर आया आपका पच्चीस। हो गया। क्या बोलता है, प्रथम श्रेणी से प्राप्त हुआ किराया ज्ञात करें। प्रथम श्रेणी से, देखिए कि प्रथम श्रेणी से कितना किराया प्राप्त हुआ ये पूछता है, तो भाई प्रथम श्रेणी से इतना ही किराया तो प्राप्त हो रहा, हो रहा कि नहीं बताइए, इतना किराया हो रहा क्योंकि चार तो क्या था, किराया था, और एक आदमी बैठ के जा रहा, मान लिया एक अनुपात में दिया था इसलिए एक मान लिया, तो कुल कितना मिला चार ratio में। तो अब आप देखो कि प्रथम श्रेणी का किराया निकला आपका कितना, प्रथम श्रेणी का किराया एक ratio बराबर पच्चीस दे रखा है, तो चार ratio बराबर चार गुणा पच्चीस कितना आएगा, सौ रुपए। उत्तर हो गया। यही तो पूछा था, बताइए पूछा था कि नहीं, पूछा क्या था, प्रथम श्रेणी से प्राप्त हुआ किराया, तो कितना होगा, सौ रुपए। सौ रुपए प्रथम श्रेणी से मिले। बात समझ में आ गई, बात समझ में आई कि नहीं बताइए, आ गई ना? अगर समझ में आ गई है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। चलिए तो ये हो गया आपका अनुपात और समानुपात खत्म, ठीक है, पूरा पढ़ लिया, कोई भी सवाल आपका गलत नहीं होगा। मेरे ख्याल से मैंने सब कुछ पढ़ा दिया है। अगर कुछ कमी रह गई है तो आप कमेंट करके बताइए, समझाइए कि ये चीज़ की कमी है। मैं आपको बार-बार बोलता हूं कि आप कमेंट करेंगे, मैं बिल्कुल एक दिन के अंदर मैं पूरा, पूरी कोशिश करूंगा कि कमी ना रहे, ठीक है ना। चाहे एक दिन में तीन चार पाँच वीडियो बनाने पड़े, लेकिन आप जब तक सेटिस्फाइड नहीं होगे ना, नहीं छोड़ूंगा, ठीक है। तो आप बताइए कि क्या कमी रह गई है। अगर कमी रह गई है तो मैं बिल्कुल एक वीडियो और बना दूंगा, लेकिन बस आपका सेटिस्फैक्शन बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, टाटा, फिर मुलाकात होगी।